नमस्कार दोस्तों, मैं Deepak Shukla आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel A to Z banking information पर। दोस्तों आज के वीडियो में हम आपको प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना की पूरी जानकारी देने वाले हैं कि बैंक किन किसानों का फसल बीमा करती है, किन किसानों का फसल बीमा नहीं करती है, इसकी लास्ट डेट क्या होती है रबी सीजन में और खरीफ सीजन में, दोनों की हम आपको लास्ट डेट भी बताने वाले हैं। वह जिन किसानों को फसल बीमा नहीं करवाना है, वो प्रीमियम नहीं कटवाना चाहते अपने खाते से, तो उन किसानों को कौन सा फॉर्म कब तक जमा करना होता है, कितने दिन में जमा करना होता है, साथ ही फसल खराब होने पर फसल बीमा का क्लेम कहाँ पर करना होता है, कब करना होता है, किस नंबर पर करना होता है, किस पोर्टल पर करना होता है, क्या-क्या जानकारियाँ देनी होती हैं, और पीएम फसल बीमा योजना में अगर फसल नष्ट हो जाती है, आपकी फसल इंश्योर्ड है, उसके बाद आपको क्लेम कब मिलता है, कैसे मिलता है, कितना मिलता है, सब कुछ इस वीडियो में। यानी कहने का तात्पर्य यह है कि हम आपको पीएम फसल बीमा योजना की पूरी जानकारी ए टू जेड जानकारी देने वाले हैं कि फसल बीमा होता क्या है, कितना कटता है, प्रीमियम कितना कटता है, वापस कितना मिलता है, फसल नष्ट होने पर कितने प्रतिशत आपको पैसा वापस मिलता है, सब कुछ इस वीडियो में हम आपको आज विस्तार से बताने वाले हैं। क्योंकि ज़्यादातर किसानों का केसीसी तो है बैंक में, यानी उन्होंने किसान क्रेडिट कार्ड का लोन तो ले रखा है, लेकिन उनके खाते से Pmfby का पैसा भी कट जाता है, प्रतिवर्ष प्रीमियम भी कट जाता है साल में दो बार, रबी सीजन में और खरीफ सीजन में। उसके बाद भी उनकी फसल भी नष्ट हो जाती है और उन्हें बीमा कंपनी की तरफ से क्लेम नहीं मिल पाता, क्योंकि जानकारी के अभाव में उन्हें यही नहीं पता होता है कि कंप्लेन कहाँ करनी है, फसल नष्ट होने पर कब करनी है, किस नंबर पर करनी है, किस पोर्टल पर करना है और हमें कितनी फसल नष्ट होने पर करनी है। जब जानकारी नहीं होगी तो आपके खाते से प्रीमियम का पैसा भी कट जाएगा, आपकी फसल इंश्योर्ड भी रहेगी, यानी आप प्रीमियम दे चुके हैं और उसके बाद भी आपको बीमा कंपनी के द्वारा क्लेम नहीं मिल पाएगा, यानी आप लोग उसका लाभ नहीं प्राप्त कर पाएंगे। तो पूरी जानकारी होना आवश्यक है, तभी आप पीएम फसल बीमा योजना का लाभ प्राप्त कर पाएंगे। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ें, आप लोगों को इस पूरे विषय पर विस्तार से जानकारी दें उससे पहले आप सभी लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो पसंद आए तो एक लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं, पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, ताकि जैसे हम इस तरह का कोई भी दूसरा वीडियो अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। चलिए शुरू कर लेते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम Pmfby की लास्ट डेट जान लेते हैं कि रबी सीजन में फसल बीमा कराने की अंतिम तिथि क्या होती है और खरीफ सीजन में फसल बीमा कराने की अंतिम तिथि क्या होती है। तो दोस्तों हम आपको बताना चाहते हैं जो रबी सीजन चल रहा है इसकी जो लास्ट डेट है वो 31 दिसंबर 2023 है। अगर आप बैंक में जाकर के 31 दिसंबर 2023 तक ऑप्ट आउट फॉर्म दे देंगे तो बैंक आपकी फसल का फसल बीमा नहीं करेगा। वहीं अगर आप 31 दिसंबर तक बैंक को ऑप्ट आउट फॉर्म नहीं देते हैं तो आपके खाते से बैंक फसल बीमा कर देगी। वहीं अगर हम खरीफ सीजन की बात करें तो इसकी लास्ट डेट 31 जुलाई होती है। अगर आप 31 जुलाई तक बैंक में जा करके ऑप्ट आउट फॉर्म होता है, अगर उसे फिल करके आप बैंक में सबमिट कर देते हैं तो आपकी खरीफ की फसल का फसल बीमा बैंक नहीं करेगा। अगर आप फॉर्म नहीं देते हैं तो बैंक आपकी फसल का फसल बीमा कर देती है। अब हम बात कर लेते हैं इसके प्रीमियम की कि जब फसल बीमा होता है तो आपके खाते से प्रीमियम के नाम पर कितना रुपया डेबिट किया जाता है। तो दोस्तों हम आपको बताना चाहते हैं रबी सीजन में जो भी आपकी फसलों की लागत है, आपके खेत में जो भी फसल है, जैसे कि रबी सीजन में कोई लोग आलू बोता है, कोई किसान गेहूं बोता है, तो उस हिसाब से जो भी फसल की लागत होगी उसका डेढ़ परसेंट आपके खाते से पैसा डेबिट किया जाता है। अब अगर हम उत्तर प्रदेश के उन्नाव जनपद की बात करें, अगर किसी किसान के पास एक हेक्टेयर ज़मीन है और उस एक हेक्टेयर ज़मीन में वो गेहूं की फसल बोता है तो वहाँ पर आपको लगभग ग्यारह सौ रुपये आपके खाते से डेबिट किए जाएंगे डेढ़ परसेंट की दर से। तो कुल मिलाकर आपकी फसल की जो भी लागत होती है रबी में डेढ़ परसेंट और खरीफ की फसल की जो लागत होती है उसका दो परसेंट आपके खाते से पैसा डेबिट किया जाता है। आपकी फसल का फसल बीमा के लिए प्रीमियम काटा जाता है। दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं कि किन किसानों का फसल बीमा किया जाता है, किन किसानों का फसल बीमा नहीं किया जाता है। तो दोस्तों हम आपको बताना चाहते हैं, अगर आपका किसान क्रेडिट कार्ड बना हुआ है तो अगर आप बैंक में ऑप्ट आउट फॉर्म नहीं देते हैं तो आपकी फसल का फसल बीमा बैंक कर देता है। दूसरे वो लोग छूटते हैं जिन लोगों के खाते एनपीए हैं, यानी जिन भी किसानों के बैंक अकाउंट एनपीए हो चुके हैं उन खातों से फसल बीमा का प्रीमियम डेबिट नहीं किया जाता है, यानी उन किसानों को फसल बीमा का लाभ नहीं दिया जाता है, उनकी फसल का फसल बीमा नहीं किया जाता है। बाकी जितने भी किसान होते हैं जिनका भी केसीसी बना हुआ है, जिन्होंने भी ऑप्ट आउट नहीं दिया है या फिर जिनके भी खाते एनपीए नहीं है, उन सब के खाते से बैंक पीएम फसल बीमा योजना का प्रीमियम काट करके सभी किसानों की फसल का फसल बीमा कर देती है। वहीं अगर आपका केसीसी नहीं बना हुआ है तो भी आप लोग नज़दीकी सीएससी सेंटर में जा करके ऑनलाइन अपना पीएम फसल बीमा योजना के पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन करवा करके अपनी फसल का फसल बीमा करवा सकते हैं। जो भी शुल्क होगा आप ऑनलाइन उसे पे कर देंगे, आपकी फसल का फसल बीमा हो जाएगा। तो ये दो तरीके होते हैं जिस तरह से आप लोग पीएम फसल बीमा का लाभ प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं कि मान लीजिए कि आपने अपनी फसल का फसल बीमा करवा दिया है, आपने ऑप्ट आउट फॉर्म बैंक को नहीं दिया, आपने प्रीमियम डेबिट करवा दिया, उसके बाद कोई प्राकृतिक आपदा आ गई जैसे अतिवृष्टि हो गई या फिर ओलावृष्टि हो गई। अब इससे पहले हम आपको ये बता देना चाहते हैं कि जब आप अपनी फसल का फसल बीमा कराते हैं तो फसल कटने के चौदह दिन बाद तक आपकी फसल इंश्योर्ड रहती है, यानी बीमित रहती है। मान लीजिए आपने फसल की कटाई की, कटाई करके खेत में फसल पड़ी हुई है और अतिवृष्टि हो गई तो या फिर ओलावृष्टि हो गई, आपकी फसल नष्ट हो गई, तो उस दशा में चौदह दिन तक, कटाई के चौदह दिन बाद तक आपकी जो फसल होती है वो बीमित होती है, यानी इंश्योर्ड होती है, तब तक आपको क्लेम मिल सकता है। अब हम बात कर लेते हैं कि अब फसल आपकी मान लीजिए नष्ट हो गई, आपने फसल बीमा ले रखा है और आपकी फसल नष्ट हो जाती है, तो उस दशा में आपको क्या करना होता है। तो दोस्तों हम आपको बताना चाहते हैं, जैसे ही आपकी किसी भी प्राकृतिक आपदा से फसल नष्ट होती है, उस दशा में आपको फसल नष्ट होने के बहत्तर घंटे के अंदर हर हालत में बीमा कंपनी को आपको क्लेम करना है। क्लेम करने के लिए आपके पास पीएम फसल बीमा योजना का टोल फ्री नंबर होना चाहिए। आप गूगल पर सर्च करेंगे तो वहां पर भी आपको मिल जाएगा। उस टोल फ्री नंबर पर आपको कंप्लेन कर देना है, या फिर पीएम फसल बीमा योजना का पोर्टल है, जैसे आप Pmfby पोर्टल लिख करके सर्च करेंगे आपके सामने सबसे ऊपर साइट आ जाएगी। वहां पर आपको कई सारे ऑप्शन मिल जाते हैं, उसमें आप अपना लॉगिन करके रजिस्टर कर लीजिए। वहां पर आप लोग अपना प्रीमियम भी देख सकते हैं कि कितनी ज़मीन का कितना प्रीमियम लगने वाला है, किस फसल का, वो पूरा आपसे सिलेक्ट करवा लेगा कितनी आपके पास ज़मीन है, कौन सी आप फसल बोते हैं।
तो आपको ये भी झंझट नहीं है कि मेरा प्रीमियम कितना कटेगा। उसी पोर्टल पर आप अपनी उसका प्रीमियम भी जान पाएंगे। आप अपना, अगर आपने उसका क्लेम किया है तो उसका स्टेटस भी चेक कर पाएंगे कि आपका जो कंप्लेन आपने किया था उसमें क्या स्थिति है अभी, उसमें क्या प्रोसेस में है, पूरी जानकारी आपको वहीं से मिल जाएगी। कुल मिलाकर के उस पोर्टल पर बहुत सारी जानकारियां आपको मिल जाएंगी। तो उस पोर्टल पर जाकर के आप ऑनलाइन वहां से कंप्लेन भी कर सकते हैं। और अगर आपकी फसल नष्ट होती है तो आप अपने मोबाइल फ़ोन से उसकी फ़ोटो ज़रूर क्लिक कर लें। उसके बाद आपको मैंने बताया कि बैंक चले जाना है। अगर आपने केसीसी बनवा रखा है तो फिर आप बैंक चले जाएं। सबसे पहले बैंक जा कर के वहाँ पर जब आपकी फसल का फसल बीमा किया जाता है तो एक रजिस्ट्रेशन नंबर प्राप्त होता है, तो वो रजिस्ट्रेशन नंबर आपके पास नहीं होगा। तो जब आपकी फसल नष्ट हो आप बैंक जाइए, लिखित में कंप्लेन बैंक में भी दे दीजिए कि मेरी फसल इतने बीघे नष्ट हो गई है इस वजह से, प्राकृतिक आपदा की वजह से, और मुझे मेरा कंप्लेन नंबर दे दीजिए, मेरा रजिस्ट्रेशन नंबर दे दीजिए, जिससे हम पीएम फसल पर जो कंप्लेन करें तो वहाँ पर वो रजिस्ट्रेशन नंबर जब मांगे तो आप उनको उपलब्ध करा सकें। या फिर अगर आपके पास रजिस्ट्रेशन नंबर नहीं भी है, आप बैंक नहीं पहुंच पाते हैं, तो जो सबसे प्रायोरिटी वाला काम है वो ये है कि आपको बहत्तर घंटे के अंदर Pmfby के पोर्टल पर जाकर के या तो कंप्लेन कर देनी है या फिर उनके टोल फ्री नंबर पर शिकायत कर देनी है। वो जो भी आपसे जानकारियाँ मांगेंगे, जैसे आपका किसान क्रेडिट कार्ड संख्या मांगेंगे, आपकी फसल कितनी नष्ट हुई है, खेत का नंबर क्या था, खाता संख्या क्या था, गाटा संख्या क्या था, फसल आपने कब बोई थी, इस तरह की वो जो भी ज़रूरी जानकारियाँ होंगी वो आपसे लेंगे और उसके बाद आपकी एक कंप्लेन रजिस्टर कर देंगे। आपके मोबाइल नंबर पर एसएमएस के माध्यम से सूचना मिल जाएगी कि आपकी कंप्लेन रजिस्टर कर दी गई है। कंप्लेन रजिस्टर करने के 10 दिन के अंदर अंदर बीमा कंपनी की तरफ से अधिकारी आएंगे, आपकी जो फसल नष्ट हुई है उसकी जांच करेंगे, देखेंगे कितने प्रतिशत आपकी फसल नष्ट हुई है। अगर पूरी फसल आपकी नष्ट हुई है तो आपको लगभग ये मान के चलिए कि अगर आपकी लागत, आप जैसे उस पोर्टल पर जाएंगे तो वहाँ पर आपको ये भी मिल जाएगा कि सम इंश्योर्ड कितना हुआ, यानी आपको कितने रुपए की बीमित मिली है आपके खाते से। अगर मैं अपने यहाँ की अगर बात करूँ तो यहाँ पर अगर आप एक हेक्टेयर का जो प्रीमियम देते हैं गेहूँ का, वो होता है ग्यारह सौ रुपये। और अगर आपकी फसल पूरी तरह से बर्बाद हो जाती है, एक हेक्टेयर पूरी गेहूं की फसल नष्ट हो जाती है, तो तिहत्तर हज़ार रुपये बीमा कंपनी आपको क्लेम के रूप में वापस देगी। तो इस तरह से Pmfby के पोर्टल पर जाकर के आप चेक कर सकते हैं कि अगर आपकी फसल बर्बाद होती है तो आपको कितने रुपए का क्लेम मिलेगा। तो आपको ये भी पता चल जाएगा कि आपको कितने रुपए का क्लेम मिलने वाला है। तो 10 दिन के अंदर बीमा कंपनी से जो अधिकारी आएंगे वो इसकी जांच करेंगे, कितने प्रतिशत फसल नष्ट हुई है, कितने प्रतिशत फसल बची हुई है। उसकी जांच करने के बाद वो अपनी रिपोर्ट लगा करके वो बीमा कंपनी को भेज देंगे और सर्वे होने के 30 दिन के अंदर अंदर आपको पैसा वापस आपके खाते में, उसी किसान क्रेडिट कार्ड के खाते में मिल जाएगा जिस खाते से आपका प्रीमियम डेबिट किया गया था। और उसका स्टेटस भी आप लोग Pmfby के पोर्टल पर भी देख सकते हैं और जो Pmfby का टोल फ्री नंबर है वहाँ पर आप पता कर सकते हैं कॉल करके कि मैंने इसकी कंप्लेन की थी, इसका क्या स्टेटस है, तो वहाँ से आप पूरी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों आशा करते हैं मैंने Pmfby की पूरी जानकारी दे दी है, आप लोगों की समझ में आ गया होगा कि आपको Pmfby लेना है या नहीं लेना है। हाँ, एक बात मैं आपको और बताना चाहता हूं कि जो Pmfby रबी सीजन की लास्ट डेट है वो इकतीस दिसंबर 2023 है। तो उससे पहले पहले अगर आपको Pmfby यानी फसल बीमा का लाभ नहीं लेना चाहते हैं तो बैंक जा करके जिस भी बैंक से आपका Kcc बना है वहाँ पर एक ऑप्ट आउट फॉर्म होता है, वहाँ पर जाकर के आप ऑप्ट आउट फॉर्म बैंक को दे दें तो आपके खाते से फसल बीमा का प्रीमियम नहीं काटा जाएगा, अन्यथा आपकी रबी सीजन की फसल का फसल बीमा कट जाएगा। दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में किसी अगले इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।